Rajasthan में विधानसभा चुनाव के लिए मतदान 25 नंबर को होगा, लेकिन अभी भी कांग्रेस पार्टी 100 सीट भी घोषित नहीं कर पाई है। इसके पीछे बड़ी वजह बगावत और विरोध है, मगर अब एक नई मुसीबत खड़ी हो गई है। गुर्जर बाहुल्य सीटों पर कई दिग्गज गुर्जर नेता निर्दलीय लड़ेंगे, जिसका असर अब कांग्रेस पर पड़ सकता है। उन्हें न तो कांग्रेस पार्टी मना पा रही है और न ही कोई नेता। कई नेताओं ने इसकी घोषणा कर दिया है। ये वो सीटें हैं जहां पर पिछली बार गुर्जरों ने एकजुटता दिखाई थी और सभी ने कांग्रेस को वोट किया था, मगर इस नए संकट ने पार्टी को मुसीबत में डाल दिया है। जबकि इस बात को ठीक करने के लिए कांग्रेस ने प्रियंका गांधी की दो बड़ी सभाएं दौसा और टोंक में कराई है, फिर भी इस बार कांग्रेस की अधिक सीटों पर बगावत जारी है। जयपुर की विराटनगर, दौसा और अजमेर की मसूदा और अन्य सीटों पर कांग्रेस में विरोध जारी है। कांग्रेस के दोनों बड़े नेता अशोक गहलोत और Sachin Pilot के लिए यह बड़ी चुनौती है। यहाँ है कुछ ऐसी स्थिति अजमेर, दौसा, जयपुर, टोंक इन जिलों की कई सीटें हैं जहां पर इस बार कांग्रेस के लिए परेशानी खड़ी हो रही है, क्योंकि इन जिलों में कांग्रेस में बगावत तेज है। गुर्जर वोटर्स का बड़ा फैक्टर है। अजमेर की मसूदा पर कांग्रेस, विराटनगर और दौसा पर कांग्रेस की पिछली बार जीत हुई थी। इस बार यहां पर स्थिति बदल रही है, क्योंकि यहां पर गुर्जर वोटर्स कांग्रेस को आंखें दिखा रहे हैं। कांग्रेस इसी वजह से अभी अपनी चौथी लिस्ट जारी नहीं कर रही है, इसलिए अब यहाँ के समीकरण बदल रहे हैं। यहाँ भी बगावत तेज है। जयपुर जिले की बगरू, मालवीय नगर, विराटनगर सीट पर कांग्रेस की तरफ से बगावत तेज है। बगरू में कांग्रेस की गंगा देवी विधायक हैं, उनके खिलाफ बड़ी संख्या में दावेदार थे, लेकिन अब गंगा देवी को टिकट मिल गया है, फिर भी विरोध बढ़ता जा रहा है। मालवीय नगर में अर्चना शर्मा के खिलाफ विप्र कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष महेश शर्मा ने इस्तीफा दे दिया था। कांग्रेस नेता राजीव अरोड़ा ने कई प्रयास किए, मगर अब चुप है। विराटनगर में भी विधायक इंद्राज गुर्जर विधायक के खिलाफ रामचंद्र सराधना दूसरी पार्टी ज्वाइन कर लिए हैं और चुनाव लड़ने का ऐलान भी कर चुके हैं। ऐसे में यह गुर्जर बाहुल्य सीटें हैं जहां पर कांग्रेस को मुसीबत खड़ी हो रही है। वही देखा जाए तो इस बार कांग्रेस के लिए गुर्जर मतदाता निर्णायक की भूमिका में होंगे। सादुलशहर, डीडवाना, नदबई, किशनपोल, डूंगरपुर, करौली, सूरतगढ़, आदर्श नगर, मसूदा, सवाई माधोपुर, महुआ, बीकानेर, रामगढ़, केशवरायपाटन ऐसी सीटें हैं जहां पर बगावत तेज है। दोनों पार्टियों के टिकट बंटवारे में सोशल इंजीनियरिंग दिख रही है। एक समाचार एजेंसी ने पॉलिटिकल एक्सपर्ट के हवाले से कहा है कि दोनों पार्टियों की ओर से जाट समुदाय को ज्यादा महत्व दिया गया है। दोनों की लिस्ट में जाट समुदाय को सबसे ज्यादा तवज्जो दी गई है। बीजेपी ने अब तक इक्कीस सत्रह फीसदी टिकट जाट नेताओं को दिए हैं।
जबकि Congress ने 15-20 फीसदी टिकट दिए हैं। डॉट गुर्जर समुदाय को लगभग समान सीटें मिली, वहीं बीजेपी ने राजपूत समुदाय को लगभग 10 प्रतिशत टिकट दिए हैं और Congress ने केवल 5 प्रतिशत को टिकट दिए हैं। हालांकि Congress के करीब 125 टिकट अभी घोषित होने बाकी हैं। ऐसे में भविष्य में इन समुदायों के टिकट बढ़ सकते हैं। दिलचस्प बात यह है कि दोनों पार्टियों की ओर से लगभग बराबर संख्या में टिकट गुर्जर उम्मीदवारों को दिए गए हैं। अब तक बीजेपी से पांच और Congress से चार गुर्जर उम्मीदवारों को टिकट मिला है। डॉट क्या कहते हैं पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स? पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स का कहना है कि सभी सीटों पर टिकट देने का मुख्य आधार जाति है। पार्टियां इलाके के जातीय समीकरण को ध्यान में रखकर ही टिकट देती हैं, लेकिन कभी-कभी एक परिवार का प्रभाव या ध्रुवीकरण भी महत्वपूर्ण फैक्टर होते हैं।